Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. अगर आप किसी ऐसे रिलेशनशिप में हैं जहां पर आप अपने पार्टनर से दूर हैं या अगर साथ हैं भी तो कमिटमेंट नहीं मिल पा रही है, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि क्या इस मार्च के महीने में आप दोनों का reunion होगा। ये आज हम देखने वाले हैं। pick a card reading रहेगी। सो पाइल सिलेक्शन के लिए यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हैं। जिस तरीके से पाइल सिलेक्ट करने के लिए कहूँगी प्लीज़ उसी तरीके से पाइल को सिलेक्ट कीजिएगा ताकि आप एनर्जी को बहुत अच्छे से समझ पाएँ। पाइल की सिलेक्शन आपको अपने नाम के फर्स्ट अल्फ़ाबेट से करनी है। आपके पार्टनर का नाम कौन सी पाइल में आता है इससे इस वीडियो का कोई भी लेना देना नहीं है। सो, आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, आज की रीडिंग कहीं ना कहीं आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगी। ठीक है, तो पाइल सिलेक्शन देख लेते हैं। तो पाइल नंबर वन में है A C E G I K M O Q S U W Y and pile number two में है B D F H J L P R N T V X Z. तो आइए जानते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है आपके लिए क्या एनर्जी निकल कर आती है। आइए देखते हैं क्या एनर्जी निकल कर आती है आपके लिए। क्या इस मार्च के महीने में आप दोनों का reunion होगा? आइए जानते हैं क्या इस मार्च के महीने में आप दोनों का reunion होगा। The star का कार्ड है यहाँ पर। The next card is the Empress का कार्ड है। नाइट ऑफ वैंड्स का कार्ड है यहाँ, सॉरी किंग ऑफ वैंड्स का कार्ड है यहाँ पर एंड फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, the hanged man का कार्ड है। The next card over here is ten of wands का कार्ड है। The next card is strength का कार्ड है। The next card over here is the hermit का कार्ड है। The next card is six of wands का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर सेवन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर जो आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस नज़र आ रहे हैं वो हैं स्कॉर्पियो, कैंसर, पाइसेस।
then is Aries, Leo, Sagittarius, then is Aquarius, Gemini, Libra and सबसे कम यहाँ पर कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस है। तो पहले मैं इस डेक से भी देखूंगी और उसके बाद मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी क्या इस मार्च में आपका reunion होगा, इस मंथ में क्या आपका reunion होगा। आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है गॉडेस ऑफ the moon का कार्ड है। नेक्स्ट is appreciation का कार्ड है, एंजल ऑफ बैलेंस का कार्ड है, एक्शन का कार्ड है यहाँ पर, and bottom of the deck पर कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड है। ओके, और देख लेते हैं इस डेक से क्या इस मंथ में आप दोनों का reunion होगा। आइए जानते हैं इस डेक से क्या इस मार्च के महीने में आप दोनों का reunion होगा। सीक the truth का कार्ड है, कन्फ्रंट का कार्ड है, सेक्रल चक्रा का कार्ड है, रिलीज का कार्ड है, हेल्पलेस एंड होपलेस का कार्ड है। ओके, तो जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, आइए डिटेल में जानते हैं क्या इस मार्च के महीने में आपका reunion होगा। देखिए, जब इस मंथ में फुल मून आएगा, जब तक तब तक इस रिलेशनशिप की एनर्जी बहुत पॉजिटिव बनी रहेगी। धीरे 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 आप अपने पार्टनर को लेकर काफ़ी फर्म महसूस करेंगे, लेकिन उसके बाद के जो पंद्रह दिन होंगे उसमें ये रिलेशनशिप डाउनफॉल एक्सपीरियंस करने वाला है। इस रिलेशनशिप में डाउनफॉल आएगा, ठीक है। एक्चुअली आपके इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में इस मंथ में इन आउट की स्थिति बनी रहेगी। आपके पार्टनर का आपके जीवन में आना और आपके जीवन से जाना, ये इसी मंथ में लगा रहेगा। इस मंथ में सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि जो एंजल ऑफ बैलेंस हैं वो आपको ब्लेस कर रहे हैं। जब आपके पार्टनर इस मंथ में हायर एनर्जीज में होंगे, अगर उस टाइम पर आप अपने इस रिश्ते की बारीकी को समझने की कोशिश करेंगे, सच को पहचानने की कोशिश करेंगे, जो आप देख रहे हैं क्या वही सच है, ये भी पहले आपको कंफर्मेशन होनी चाहिए। जब आप इस मंथ में अपने पार्टनर की हायर एनर्जीज के टाइम पर सच को पहचानने की कोशिश करेंगे, अपने डर को कन्फ्रंट करेंगे, तब आप अपने पार्टनर को लोअर एनर्जीज में जाने से रोक सकते हैं और reunion उस टाइम पर पॉसिबल होगा। लेकिन आपके अंदर एक बहुत ही अलग सी टेंडेंसी है, वो ये है कि आप अपने आप को ना बहुत ही ज़्यादा हेल्पलेस एंड होपलेस मानते हैं। आपने खुद इस रिलेशनशिप पर गिव अप करना शुरू कर दिया है। आप खुद इस रिलेशनशिप के लिए कोई भी रास्ता चुनने के लिए तैयार नहीं होते हैं। पहले तो खुद को इस स्थिति से बाहर निकालिए। आज की रीडिंग देखने का फ़ायदा ही तब है। अगर आप ऑलरेडी सोच चुके हैं कि आपको अपने पार्टनर से मूव ऑन ही करना है, तो फिर मूव ऑन कर जाइए, फिर तो टैरो रीडिंग्स देखनी बंद कर दीजिए, because ऐसी तो आपके पार्टनर के केस में ऐसी कोई एनर्जी नहीं आने वाली है कि आपके पार्टनर अपने आप आपके पास आ रहे हैं। आप अगर इस उम्मीद से देख रहे हैं तो बेकार है ये चीज़। आप अपने अंदर से ये हेल्पलेसनेस, ये होपलेसनेस निकालिए बाहर। इस रिलेशनशिप में, इस मंथ में बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव हो सकती हैं, लेकिन उसमें आपके गट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपकी हिम्मत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस मंथ में आपको अपने डर को कन्फ्रंट करने की ज़रूरत है। आप जिस भी वजह से इस रिलेशनशिप से भाग रहे हैं, जो डर है ना आपको कि ऐसा तो नहीं हो गया है कहीं, और अगर आपको वो डर पता भी है और उससे फिर भी आप भाग रहे हैं, अगर उसे कन्फ्रंट कर लेंगे तो रास्ते खुल जाएंगे इस रिलेशनशिप के लिए। जो अंदर आपके इनसिक्योरिटी बनी हुई है कि पता नहीं हमारे पार्टनर वापस आएंगे कि नहीं, इस इनसिक्योरिटी को आप ओवरकम कर सकते हैं, बहुत इजीली ओवरकम कर सकते हैं। कैसे ओवरकम करना है? इस फियर को रिलीज़ करना है। जब चार्ज अपने हाथ में ले लेंगे तो डेफिनेटली ये जो फियर है ये रिलीज़ हो जाएगा। इसमें आपने अपने पार्टनर को लेकर ना इस रिलेशनशिप में एक धारणा बना रखी है अपने मन में। आप बहुत पर्टिकुलर हो चुके हैं एक चीज़ को लेकर कि हमारे पार्टनर ने हमारे साथ गलत किया, हम अब कुछ नहीं कर सकते, हमने जो करना था हमने कर लिया, हमारे पार्टनर हमारी कोई बात नहीं सुन रहे हैं। भाई कॉल और मैसेज पर वो आपकी बात नहीं सुनेंगे। आप जितनी चीज़ें उन्हें कॉल या मैसेज पर समझाने की कोशिश करेंगे, आपके पार्टनर वो बात नहीं सुनेंगे। इस चीज़ को अपने दिमाग में बिठा लीजिए। पहले तो अपने पार्टनर के अगेंस्ट जो भी नेगेटिविटी आपने अपने दिमाग में भरी हुई है, उस नेगेटिविटी को रिलीज़ कीजिए, उस चीज़ को रिलीज़ कीजिए जो चीज़ आपको आपके पार्टनर के पास जाने से रोक रही है, ठीक है। और पॉजिटिव वे में इस रिलेशनशिप के बारे में सोचिए। आप जो भी इस रिलेशनशिप के लिए एक्शन लेंगे ना, वो बेकार नहीं होगा, बल्कि एक पॉइंट के बाद आपके पार्टनर अप्रिशिएट करेंगे कि thank God आपने इस रिलेशनशिप को बचा लिया।
इस रिलेशनशिप में इस मंथ में reunion हो सकता है, लेकिन आपके एक्शन के तहत होगा। आपको एक्शन लेना होगा और इमीडिएट एक्शन लेना होगा। उसका रीज़न ये है कि जैसे जैसे आप फुल मून की तरफ को बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे आपके पार्टनर की एनर्जीज हायर हो रही हैं। ये वक्त है उस एक्शन का जब आप अपने पार्टनर को उनकी एनर्जीज में रोक सकते हैं, उनकी हायर एनर्जीज में रोक सकते हैं, ताकि दोबारा से वो लोअर एनर्जीज का शिकार ना हो। ठीक है, तो ये एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। And the other thing is, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड है। देखिए, आपके पार्टनर के साथ आपका reunion इस मंथ में आप नहीं गो थ्रू करना चाहते हैं तो अगले मंथ में हालात वैसे बनेंगे, लेकिन इसमें सेपरेशन, परमानेंट सेपरेशन नहीं है। आपके मूव ऑन करने से ये रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हो जाएगा, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे के साथ सोल कॉन्ट्रैक्ट में बने हुए हैं। इसमें बैलेंस लेकर आना होगा। आपके पार्टनर ने आपके साथ अन्याय ज़रूर किया है, लेकिन आप इस रिश्ते के साथ न्याय करके उन्हें एक मौका दे सकते हैं कि वो आपके साथ जस्टिस कर पाए। और आपके पार्टनर आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। सिर्फ आपको भी अपने आंखों से उस पट्टी को हटाने की ज़रूरत है जो एक नेगेटिविटी की पट्टी आपने अपनी आंखों में बांधी हुई है। आपने एक ऐसी पट्टी अपनी आंखों पर बांधी है जिससे आप अपने पार्टनर को उन्हीं पैरामीटर्स पर जज कर रहे हैं जिस तरह से उन्होंने आपके साथ बिहेव किया है, लेकिन उसके अलावा आपके पार्टनर की ज़िंदगी में बहुत कुछ अब घटित हो चुका है। तो अपने पार्टनर को इस तरीके से जज करना बंद कर दीजिए। इस मंथ में आपको अपने इस रिलेशनशिप में बैलेंस लेकर आने की ज़रूरत है। इस मंथ में फुल मून, नो मून दोनों ही आपके रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करने वाले हैं। और करेज रखना होगा, हिम्मत के साथ, समझदारी के साथ इस रिलेशनशिप में इस मंथ में reunion हो पाएगा। अदरवाइज एक्सपेक्टेशन के बेसिस पर कुछ भी नहीं होने वाला है। मैं इसलिए बहुत श्योर हूँ कि आपकी मेहनत रंग लाएगी, because यहाँ पर एप्रिसिएशन का कार्ड निकल कर आया है। आपने जिस तरीके से इस रिलेशनशिप को संभाला है, आपके पार्टनर आपके एफर्ट्स के बाद इस चीज़ को समझ पाएंगे और आपकी और ज़्यादा कद्र करना वो शुरू कर देंगे। ठीक है, तो अपने इस रिलेशनशिप को लेकर आपके अंदर जो भी डाउट्स हैं उसे निकाल दीजिए। आप दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम किसी थर्ड पार्टी की वजह से है, वो प्रॉब्लम सिर्फ टेम्परेरी प्रॉब्लम है, थर्ड पार्टी भगवान नहीं है जो आपके इस रिलेशनशिप को हमेशा के लिए ख़त्म कर पाए, ठीक है। लेकिन हाँ, वो टाइम पीरियड इतना ज़्यादा ज़रूर हो जाएगा कि उसके बाद आप दोनों एक दूसरे को अपना ही नहीं पाएंगे, तो फ़ायदा क्या है। एक्शन नहीं भी लेना चाहते हैं छोड़ दीजिए, लेकिन सालों साल लग जाएंगे इस reunion के लिए, तो फिर क्या करेंगे आप बताइए, ठीक है। तो इस मार्च के मंथ में reunion तब होगा जब अपने डर को फेस करेंगे, जब सच्चाई को जानने की कोशिश करेंगे, सच्चाई से मुंह नहीं फेरेंगे आप, तब इस रिलेशनशिप में reunion हंड्रेड परसेंट आप एस्टैब्लिश कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं अब बारीकी से कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं। देखिए, इस मंथ की स्टार्टिंग में ही आपके पार्टनर पुरानी चीज़ों को let go करने वाली एनर्जीज़ के अंदर आ जाएंगे। आप दोनों के बीच में जो भी चीज़ें हुई हैं, आपके पार्टनर उन चीज़ों को छोड़कर आपकी तरफ को बढ़ने का अपनी तरफ से प्रयास करने वाले हैं। ये उनकी हायर एनर्जीज़ हैं जिसकी तरफ को वो बढ़ रहे हैं। उसके बाद आपके पार्टनर ये एक्सपीरियंस करना चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी आपके सामने वो अपनी हर एक चीज़ को रख पाएँ। आपके पार्टनर फुल मून आते आते तक इस रिलेशनशिप को लेकर यूनिडायरेक्शनल हो जाएंगे कि उन्हें आपकी ओर ही मूव करना है। आपके बिना उनके जीवन के अंदर किसी भी तरीके की कोई स्टेबिलिटी नहीं आ सकती है। आपके पार्टनर काफ़ी कॉन्फिडेंट होंगे आपकी तरफ को मूव करते हुए। आपके पार्टनर अपने समझ का इस्तेमाल करने वाले हैं, वो पूरी स्ट्रेंथ के साथ आपकी तरफ को मूव करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उन्हें इस बात का एहसास होगा कि जो जीवन की खुशियां हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही वो एक्सपीरियंस कर सकते हैं। उनके जीवन में आप ही एक ऐसे पर्सन हैं जो खुशियां लेकर आ सकते हैं, अदरवाइज़ उनका जीवन नीरस हो चुका है, ठीक है। उन्होंने जो वक्त आपके साथ स्पेंड किया था, ये वक्त उनकी स्ट्रेंथ बनने वाला है। आपके पार्टनर उन सभी मेमोरीज़ को याद करेंगे जो वक्त आप दोनों ने एक दूसरे के साथ बिताया है, और ये चीज़ आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा आपकी तरफ को बढ़ने के लिए, ठीक है। लेकिन जैसे ही फुल मून बीतेगा उसके बाद सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाएगी, क्योंकि तब तक आपके पार्टनर आपको कांटेक्ट या मैसेज नहीं करेंगे, वो पूरी प्लानिंग कर लेंगे कि आपको कैसे बताना है, जो कुछ भी हुआ है वो आपको कैसे अपनाएंगे, उस चीज़ के बारे में पूरी स्ट्रेंथ आपके पार्टनर गेन करने वाले हैं। लेकिन उसके बाद क्या होगा, फुल मून के बाद आपके जो पार्टनर है ना वो लोअर एनर्जीज की तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे। आपके पार्टनर को ये लगना शुरू हो जाएगा कि नहीं नहीं, आपकी तरफ को नहीं बढ़ना है, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से सोचा था चीज़ें पहले भी वैसी नहीं हुई और आज वो जिस तरह से सोच रहे हैं क्या सच में चीज़ें वैसी हो भी पाएंगी, वो कुछ डाउट्स उनके मन में आने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो आपके पार्टनर एक फीलिंग ऑफ लॉस की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएंगे। उन्हें ये महसूस होगा कि ये रिलेशनशिप अब पहले की जैसे नहीं हो सकता है, उन्होंने आपको हमेशा के लिए खो दिया है, हो सकता है आपने भी अपने जीवन में मूव ऑन कर लिया हो। तो इस तरह की फीलिंग्स में आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर एंटर करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये चीज़ें सोचते सोचते आपके पार्टनर अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला कर लेंगे। अकेले में बहुत सारी चीज़ें आपके पार्टनर बैठकर सोचेंगे। उन्हें एनलाइटनमेंट भी होगी कि गलती उनकी है, रिग्रेट भी होगा कि नहीं, आपसे ज़्यादा उन्हें उनके जीवन में कोई भी इंसान प्यार नहीं कर सकता है। तो आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ रहते रहते भी कहीं ना कहीं अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला कर लेंगे और अकेलेपन में कुछ चीज़ें उनके समझ में भी आएंगी, कुछ चीज़ें कि बहुत ही लोअर एनर्जीज़ की तरफ को भी बढ़ेंगे। तो इस तरह के भाव आपके पार्टनर के इस मंथ में रहने वाले हैं। उसके बाद आपके पार्टनर ये सब चीज़ें सोचते सोचते अटक जाएंगे। जहाँ पर वो एक्शन लेने के लिए बिल्कुल तैयार थे वहीं पर आपके पार्टनर अटक जाएंगे। इसीलिए आपको कहा गया है कि ये जो टाइम पीरियड है ये एक्शन का टाइम पीरियड है, क्योंकि इस टाइम पर आपके पार्टनर हायर एनर्जीज में है। अगर कोई भी चीज़ करते हैं उस चीज़ का रिजल्ट आपको बहुत जल्द देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि ये टाइम आपके पार्टनर नेगेटिव नहीं है। इस टाइम पर आपके पार्टनर बहुत सारी चीज़ों को लेकर सकारात्मक तरीके से सोच रहे हैं, लेकिन उसके बाद फुल मून जैसे ही बीत जाएगा उसके बाद आपके पार्टनर नेगेटिव हो जाएंगे। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को लेकर एक हैंग्ड मोड में आ जाएंगे कि वो क्या कर सकते हैं, उनके बस की बात नहीं है, कब तक वो इसी तरीके से अपनी लाइफ को अटका कर रखेंगे। उनके लिए ये रिलेशनशिप उसके बाद बर्डन बनना शुरू हो जाएगा। जी हाँ, ये आपके पार्टनर की एनर्जीज हैं जो इतने बुरे तरीके से चेंज होने वाली हैं और ये ऑटोमेटिक चेंज भी है। और इसमें एक सोने पर सुहागा तो वो होगा जो थर्ड पार्टी का एक्शन भी होगा, लेकिन ये आपके पार्टनर की अपनी एनर्जी का पैटर्न है। मून के साथ आपके पार्टनर की एनर्जीज बहुत ज़्यादा चेंज हो रही हैं, उसके पीछे भी कोई कारण ज़रूर है। आपके पार्टनर फुल मून और नो मून के टाइम पर अलग-अलग तरीके से बिहेव करते हैं, उसके पीछे उनकी एनर्जी के अंदर क्या इंटरलॉकिंग की है इस थर्ड पार्टी ने, वो चीज़ समझने की ज़रूरत है। जहाँ पर स्टार्टिंग में आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को ठीक करने के बारे में, आपको वो खुशियाँ देने के बारे में सोच रहे हैं, वहीं पर बाद में आपके पार्टनर के लिए ये रिलेशनशिप बर्डन बनता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ पर आपके पार्टनर स्टार्टिंग में पूरी स्ट्रेंथ से काम करने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं पर आपके पार्टनर अपने हथियार डालने वाले हैं लास्ट तक जाते जाते।
तो इस रिलेशनशिप के प्रति स्ट्रेंथ रखने की ज़रूरत, करेज रखने की ज़रूरत आपको भी है। आपके पार्टनर को ऐसा महसूस होगा कि अब अगर वो आपको कुछ भी कहेंगे तो आप उनकी बात पर यकीन नहीं करेंगे। ये बॉटम ऑफ the deck की एनर्जी निकल कर आई है। इसका मतलब ये है स्टार्टिंग में आपके पार्टनर के अंदर ये गट्स होंगे कि वो आपको कन्विंस कर लेंगे कि उन्होंने आपके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है और जो कुछ भी गलत हुआ वो हालातों के चलते हुआ। लेकिन बाद में उन्हें ये महसूस होगा कि आप उनके ऊपर यकीन नहीं करेंगे और आप यही सोचेंगे कि वो आपको चीट करने आए हैं, वो आपको बैक स्टैब करने आए हैं। ठीक है, तो ये एनर्जीज आपके पार्टनर गो थ्रू करने वाले हैं। यहाँ पर एक चीज़ और मैं देख पा रही हूँ, सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आपके पार्टनर के लिए स्टार्टिंग में ये चीज़ होगी कि उन्हें कोई परवाह नहीं होगी कि दुनिया उनके बारे में क्या सोचती है। किसी भी सोशल ऑब्लिगेशन में आपके पार्टनर नहीं फंसने वाले हैं। स्टार्टिंग में उन्हें ऐसा लगेगा कि वो आपको सबके सामने अपनाना चाहते हैं और उसके लिए जो उनके बस में होगा वो करेंगे। लेकिन उसके बाद आपके पार्टनर इस सोसाइटी के बारे में सोचने वाले हैं कि उनके अपने लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आपके पार्टनर उसके बाद बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहेंगे। ये पूरे मंथ की एनर्जीज हैं, तो अप एंड डाउन्स हैं और ये अप एंड डाउन्स क्यों हो रहे हैं ये धीरे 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 पता लगेगा। जो पहले मैंने कार्ड्स निकाले थे उसमें एक्शन का कार्ड निकल कर भी आया था, तो ये ज़ील सिर्फ आपके अंदर नहीं होनी चाहिए एक्शन लेने की, बल्कि आपके पार्टनर के अंदर भी है कि उन्हें एक्शन लेना है। ठीक है, लेकिन अपने पार्टनर की हायर एनर्जीज का फ़ायदा आप आज के टाइम पर उठा सकते हैं। अभी है कुछ दस दिन होंगे जहां पर आप इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं कि आप अपने पार्टनर को लोअर एनर्जीज में जाने से रोकें। ठीक है, सो आइए जानते हैं अब इस डेक से कि क्या इस मंथ में आपका reunion होगा। आइए जानते हैं इस डेक से क्या मार्च के महीने में आपका reunion होगा। आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर फाइनेंसेस एंड करियर का कार्ड है। The next card is retreat का कार्ड है। The next card over here is you deserve love का कार्ड है। The next card is getting to know each other का कार्ड है। The next card over here is release your ex का कार्ड है। The next card is pay attention to red flags का कार्ड है। ऑब्वियसली ये कार्ड आना ही था। And bottom of the deck पर मेक the effort का कार्ड आया है। देखिए, reunion चाहते हैं तो एफर्ट लगाना पड़ेगा। बिल्कुल मौका है reunion होने का, बिल्कुल मौका है, लेकिन अपने आप से नहीं होगा।
ये आपका प्यार इतना सच्चा है तो ये प्यार आपके एफर्ट्स डिजर्व करता है, आपके स्टेप्स डिजर्व करता है। स्टेप्स अपने आप से नहीं लेने हैं, क्योंकि ऐसा जो वक्त है वो बार बार नहीं आता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपने स्टेप्स वो लेने हैं जो आपको गाइडेंस से स्टेप्स लेने के लिए कहा जाएगा, ठीक है। इस महीने में आपके पार्टनर थोड़ा सा अपने फाइनेंसेस और करियर में अटके रहेंगे। उनके फाइनेंसेस और करियर में कुछ ऐसा बूस्ट उन्हें नहीं मिलने वाला है। फाइनेंसेस की टर्म्स में कुछ चीज़ें वो सफ़र करने वाले हैं, लेकिन आपके पार्टनर के लिए प्रायोरिटी आपका और उनका ये रिलेशनशिप होगा। आपके पार्टनर दुनिया से कटने वाले हैं, मतलब वो स्टार्टिंग में अपने आप को हर एक इंसान से डिस्कनेक्ट करेंगे, क्योंकि उनके मन में ये भाव होगा कि उनका प्यार सिर्फ और सिर्फ आप डिज़र्व करते हैं, आप लवेबल हैं, आपको उनका प्यार मिलना चाहिए। और आपके पार्टनर को इस बात का भी एहसास होगा कि जब से आप दोनों एक दूसरे से दूर हुए हैं, शायद एक दूसरे को और ज़्यादा बारीकी से पहचानने लगे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर इन एनर्जीज में रहते हुए भी जब लोअर एनर्जीज में जाएंगे तो उन्हें ऐसा लगेगा कि आपने उन्हें छोड़ दिया है, आपने उनसे आगे बढ़ने के बारे में डिसाइड कर लिया है और इस वजह से उन्हें भी आपके बारे में सोचना छोड़ देना चाहिए। अब देखिए तो सही कि एनर्जी की कितनी कॉम्प्लेक्सिटी है, मतलब किस तरीके से एनर्जी निकल कर आ रही है। ओके, और यहाँ पर एक गाइडेंस आपके लिए भी है। आपके पार्टनर तो शायद इस गाइडेंस को नहीं समझ पाएंगे, आप इस चीज़ को सुन लीजिए। आपके इस रिश्ते में बहुत सारे रेड फ्लैग्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, उन रेड फ्लैग्स पर अटेंशन पे कीजिए। उन रेड फ्लैग्स को अवॉइड करके आप आगे की ओर नहीं बढ़ सकते हैं। अगर अपनी तरफ से ये कोशिश रखेंगे ना कि क्या ऐसी गलती होती है कि हमारे पार्टनर नेगेटिव एनर्जीज में चले जाते हैं, या फिर आपको उन्हें नेगेटिव एनर्जीज में जाने से कम्प्लीटली रोकना ही है, तो वो सारी चीज़ों पर आपको बारीकी से काम करना होगा, डिटेल्स में चीज़ों को समझना होगा, बारीकी समझनी होगी हर एक चीज़, ओके, तब आप समझ पाएंगे कि क्या रेड फ्लैग्स हैं, कहाँ पर आपको प्रिकॉशन लेना है और किस तरह का प्रिकॉशन लेना है, ठीक है। तो ये एनर्जी निकल कर आई है। सो आइए आपके पार्टनर की सोल से कुछ मैसेजेस निकाल लेते हैं आपके लिए। आपके पार्टनर की सोल आपसे क्या कहना चाहती है, आइए जानते हैं।
आपके पार्टनर के सोल से कुछ मैसेजेस आपके लिए। तो पहला मैसेज है, मेरी सिचुएशन को समझने की कोशिश करो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। तो आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो उनकी सिचुएशन है उससे आप ही समझ सकते हैं, प्लीज़ उनकी सिचुएशन को समझने की कोशिश कीजिए, उन्हें आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। You are getting into my blood. आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं, बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, आपके बिना उनका सर्वाइवल नहीं है। और देख लेते हैं the next is, तुम्हें गलत समझना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती रही है। प्यार किया तो दोनों ने था, पर निभाया सिर्फ तुमने। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने आपको समझा ही नहीं, आपको गलत समझा, और ये उनकी लाइफ की सबसे बड़ी गलती रही है। प्यार आप दोनों ने किया था, पर निभाया सिर्फ और सिर्फ आपने। इस बात का एहसास है आपके पार्टनर को। गुमराह सा हो गया हूँ अपनी ज़िंदगी से। आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा लॉस्ट महसूस करते हैं, वो अपनी ज़िंदगी से गुमराह से हो गए हैं। ओके, और देखते हैं, कुछ अलग कलर का कार्ड निकालते हैं। Next is, our journey started together, God knows how and when we parted our ways, I am repenting. आपके पार्टनर को इस बात का बहुत ज़्यादा दुख है कि आप दोनों अलग हो गए। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है आप दोनों ने एक दूसरे के साथ इस जर्नी को तो स्टार्ट किया, लेकिन कब और कैसे आप दोनों के रास्ते अलग हो गए ये वो नहीं समझ पा रहे हैं। इस चीज़ का उन्हें बहुत ज़्यादा पछतावा है। और देखते हैं, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं किस तरह तुम्हारे सामने आऊँ, मुझे यही नहीं समझ आता है। देखिए, आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा रिग्रेट की एनर्जीज़ में भी जा रहे हैं। जैसे जैसे एनर्जीज़ बढ़ रही हैं, उन्हें पछतावा हो रहा है कि उन्होंने उस पर्सन को हर्ट कर दिया जिस पर्सन ने उन्हें सबसे ज़्यादा अपने जीवन में प्यार किया। ठीक है, तो आपके पार्टनर अपने आप को बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट की एनर्जीज़ में महसूस कर रहे हैं। उन्हें नहीं समझ आ रहा है कि वो किस तरह से आपके सामने आए। सो, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, मैं आपको ये कहूँगी कि आप जनरली पूछते हैं कि मैम वो एक्शन का वक्त कब होता है जब हमारे पार्टनर हमारे पास इमीडिएटली वापस आ सकते हैं। तो ये दस बारह दिन आपके पास हैं जब आपके पार्टनर आपके पास बहुत जल्दी से वापस आ सकते हैं। तो इस वक्त को व्यर्थ मत कीजिएगा, इस वक्त को वेस्ट मत कीजिएगा।
ठीक है, जिन लोगों को अपने पार्टनर के ऊपर यकीन है, अपने प्यार के ऊपर यकीन है, आप अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग ले सकते हैं। उनकी ब्लॉकेजेस को चेक कीजिए, क्या ब्लॉकेजेस हैं उनकी इस रिश्ते की, एंड अकॉर्डिंगली आप उस चीज़ के ऊपर काम कर सकते हैं। कई बार छोटी छोटी रेमेडीज़ होती हैं जो आप गो थ्रू कर सकते हैं और कई बार हीलिंग का प्रोसेस आपको गो थ्रू करना पड़ता है। अब हीलिंग की जब बात आती है तो मन में बहुत सारे सवाल आते हैं कि पता नहीं रिजल्ट आएगा नहीं आएगा। देखिए, आप मेरी कम्युनिटी टैब है, आप उसे एक बार देख सकते हैं, उसमें हीलिंग के रिजल्ट्स दिए हुए होते हैं, वहाँ पर मैं पोस्ट करती हूँ, आपको समझ आ जाएगा कि हीलिंग किस तरह से काम करती है। ठीक है, अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक इस चीज़ को नहीं समझा है या अपने पार्टनर को आप माफ़ नहीं कर पा रहे हैं, तो इस सिचुएशन से मूव ऑन कर लेना ही समझदारी की बात होगी, because इस सिचुएशन से फाइट करने के लिए करेज तो डेफिनेटली चाहिए। प्यार ज़रूरी है, आपका फेथ है आपके पार्टनर के अंदर कि नहीं, ये आपको डिसाइड करना है। ठीक है, सो I hope जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसे लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
So now let's see for pile number two, जिन्होंने ये वाली पाइल चूज की है। आइए जानते हैं कि क्या इस मार्च के महीने में आपका reunion होगा। आइए जानते हैं for pile number two people, क्या इस मार्च के महीने में आपका reunion आपके पार्टनर के साथ होगा? क्या आप दोनों एक हो पाएंगे इस महीने में? आइए जानते हैं for pile number two people, let's see क्या इस मार्च के महीने में आपका reunion होगा। तो पहला कार्ड है फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है। The next card over here is eight of cups का कार्ड है। The next card is two of pentacles का कार्ड है। The next card is the wheel का कार्ड है। The next card is ten of cups का कार्ड है। The next card over here is four of swords का कार्ड है। The next card over here is the fool का कार्ड है। जस्टिस का कार्ड है। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर। Wow. The next is three of cups का कार्ड है। Okay, and bottom of the deck पर एस ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर। तो सबसे पहले हम आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस जान लेते हैं जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है। यहाँ पर मुझे जो आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइंस नजर आ रहे हैं वो सबसे पहले है Scorpio, Cancer, Pisces, then is Aries, Leo, Sagittarius, then is Aquarius, Gemini, Libra, and सबसे कम यहाँ पर कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस है। सो, आइए पहले हम दूसरे कार्ड से भी चीज़ें निकाल लेते हैं ताकि पूरी क्लैरिटी हो और हमें गाइडेंस का भी साथ ही पहले पता लग जाए कि डिवाइन की तरफ से भी क्या गाइडेंस है। तो आइए जान लेते हैं क्या मार्च के महीने में आप दोनों का reunion होगा जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है। आइए जानते हैं क्या इस महीने में आपका reunion होगा। तो पहला कार्ड है यिन एंड यांग का कार्ड है। Wow. The next card is community का कार्ड है। The next card over here is cornucopia का कार्ड है। The next card over here is caring connections का कार्ड है। And bottom of the deck पर फोर्थ चक्रा आर्केंजल राफेल का कार्ड है। आइए अब हम इस डेक से जानते हैं फॉर पाइल नंबर टू, क्या इस मार्च के महीने में आपका आपके पार्टनर के साथ reunion होगा। आइए जानते हैं क्या इस महीने में आपका आपके पार्टनर के साथ reunion होगा।
तो पहला कार्ड यहाँ पर फाइंड बैलेंस का कार्ड है। The next card is lead का कार्ड है। The next card over here is love का कार्ड है। The next card over here is share the love का कार्ड है। And bottom of the deck पर जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। तो जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, ये महीना आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा लकी है। आपके केस के अंदर इस महीने में यूनियन के चांसेस बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। इस मंथ में ये रिलेशनशिप एक नए रास्ते पर बढ़ने वाला है। इस मंथ में रीयूनियन पॉसिबल है, लेकिन इस रिलेशनशिप के लिए आपको इस रिलेशनशिप का चार्ज अपने हाथ में लेना होगा। इस रिलेशनशिप में इस महीने में आपको मौका मिलेगा कि आप बैलेंसिंग की ओर बढ़ पाएँ, इस रिलेशनशिप को बैलेंस कर पाएँ। इस रिलेशनशिप की सबसे बड़ी कमी यही है कि इस रिलेशनशिप में बैलेंस नहीं है, एक दूसरे के प्रति उतनी समझ नहीं है, इस रिलेशनशिप के प्रति उतनी समझ नहीं है। बट इस महीने में बहुत सारे मौके आपको मिलेंगे, बहुत सारे मौके आपके पार्टनर को मिलेंगे, जहां पर आप दोनों एक दूसरे के प्रति अपनी समझ को सही कर पाएंगे, अच्छी बना पाएंगे और साथ ही साथ आप इस रिलेशनशिप में एक बैलेंस अटेन कर पाएंगे। लेकिन इस रिलेशनशिप का फ्यूचर बेसिकली आपके ऊपर ज़्यादा डिपेंड करता है। आपको इस रिलेशनशिप में चार्ज इस मंथ में लेना होगा। बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस आपको मिल रही है, अल्टीमेट मौका है आपके पास अपने इस प्यार को पहचानने का। इस मंथ में इस इल्यूजन की एनर्जीज, जिस इल्यूजन में आप ट्रैप है ना, आपको क्लैरिटी से चीज़ें समझ नहीं आती हैं, आपके इस रिलेशनशिप की सच्चाई क्या है उसका अनुभव नहीं आप कर पाते हैं, ठीक है। तो उस प्यार को आपको समझना है, अपने उस प्यार पर आपको यकीन करना है जो प्यार आपने अपने पार्टनर के साथ किया और आपके पार्टनर ने इन रिटर्न वैसा ही प्यार आपको भी दिया है। अपने इस प्यार को समझिए। इस महीने में आप दोनों का जो ये प्यार है ना, आप दोनों के लिए स्ट्रेंथ बनने वाला है और इस प्यार को आपको आपके पार्टनर के साथ शेयर करना होगा। आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया, आपके इस प्यार के बीच में एक गांठ बंध गई है, ट्रस्ट इश्यूज डेवलप हो गए हैं, उन सबको रिजॉल्व करना है। एक बड़प्पन दिखाना है आपको अपने इस रिलेशनशिप के प्रति। ये चीज़ बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। कहना बहुत आसान है, आपके लिए करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होने वाला है, ठीक है। तो आपको बेसिकली अपने इस प्यार की ताकत को समझकर, इस प्यार को अपनी ताकत बनाकर आगे की ओर बढ़ना है। इस मंथ में आपको हमेशा ये चीज़ महसूस होगी कि आपके जो पार्टनर है ना, वो आपके पास हैं, आपके इमोशंस उनके साथ जुड़े रहेंगे। इस मंथ में जो reunion जिन लोगों का होगा ना, वो परमानेंट reunion होगा, उसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएंगी। तो इसलिए अगर आपको किसी भी और वीडियो में इस पॉइंट पर गाइडेंस मिल रही है कि अपने रिलेशनशिप के प्रति आपको ये ये स्टेप्स ले लेने चाहिए, तो आप ले लीजिए, because ये मंथ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट वक्त है आपके इस रिलेशनशिप के लिए, आपके इस रिलेशनशिप को एक नई डायरेक्शन में लेकर जाने के लिए। देखिए, इस मंथ में आपका reunion हंड्रेड परसेंट संभव है और इस मंथ में ये reunion इस थर्ड पार्टी के आपकी लाइफ में एग्जिस्ट करते हुए होगा। ये थर्ड पार्टी एग्जिस्ट कर रही होगी और तब आप कोई ऐसा एक्शन लेंगे जिसका रिजल्ट आपको इतना इंस्टेंटेनियस आएगा कि ये थर्ड पार्टी देखती ही रह जाएगी। यहाँ पर ये जो थर्ड पार्टी का धोखा है ना, ये आपके पार्टनर के सामने बिल्कुल खुलकर आ जाएगा। यही चाह रहे हैं ना आप, यही तो आप नेचर से मैनिफेस्ट करते आए हैं कि आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी की सच्चाई कंप्लीटली निकल कर आ जाए। उस चीज़ की पूरी संभावनाएं हैं, लेकिन लीडरशिप रोल किसका होगा? वो होगा आपका, ठीक है। आपको आपके पार्टनर वैसे मिलने वाले हैं जिस तरह से आप उन्हें अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं। मतलब कैसे आप दोनों आपस में अबंडेंस की एनर्जीज को एंजॉय करेंगे, वो आपके प्रति लॉयल रहेंगे, डेडिकेटेड रहेंगे, आपकी केयर करेंगे, आपको लेकर पॉजिटिव होंगे, आपके इस रिलेशनशिप में उनका हंड्रेड परसेंट इंटरेस्ट होगा, आपके इस रिलेशनशिप को खूबसूरत बनाने का प्रयास वो भी करेंगे वंस वो आपके साथ इस reunion की एनर्जीज में एंटर करेंगे। इस मंथ में reunion हंड्रेड परसेंट आप लोगों का पॉसिबल है, तो इस वक्त को गवा मत दीजिएगा। उसके बाद आप पूछेंगे कि मैम अभी भी हमारा reunion नहीं हुआ। भाई स्टेप्स तो आपको लेने पड़ेंगे, तब इसमें एनर्जीज बिल्कुल अलाइंड हैं, ये एनर्जीज आपके साथ आपको फेवर करेंगी। जिस भी चीज़ में आपने आज तक स्टेप्स लिए हैं शायद आपको उस तरह का रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन अब वो रिजल्ट आपको मिल सकता है। तो इफेक्टिव स्टेप्स की गाइडेंस अगर आपको किसी भी गाइडेंस में निकल कर आती है आपके लिए, प्लीज़ उसे फॉलो कीजिएगा। हम यहाँ पर ये देखना चाह रहे थे कि इस मंथ में reunion की एनर्जीज बनती हैं कि नहीं। आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट बनती हैं, लेकिन उसके लिए जो भी गाइडेंस है उस गाइडेंस को वक्त वक्त पर फॉलो कीजिएगा, तभी उस reunion की एनर्जीज को आप विटनेस कर पाएंगे। यहाँ पर जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। एक बार आपका इस मंथ में reunion हो गया ना, दुनिया की कोई ताकत नहीं है आप दोनों को एक दूसरे से अलग कर पाए, क्योंकि इस मंथ के reunion की जो जर्नी है वो बहुत ही अप एंड डाउन के साथ बनी हुई होगी। बहुत ही अप एंड डाउन के साथ आप इस reunion को अचीव कर पाएंगे। किसी किसी टाइम तो आपको ऐसा लगेगा कि इस रिश्ते को आपने हंड्रेड परसेंट खो दिया है। कभी कभी तो आपको लगेगा कि ये रिश्ता आपका हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, लेकिन उसके बाद जो सामने से एनर्जीज आपको रिजल्ट देंगी वो वंडरस आपके लिए रिजल्ट्स होंगे, वो मिरेकल्स होंगे आपके लिए। बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है। अब देख लेते हैं करने की क्या ज़रूरत है, किस तरह से एक्शंस रहेंगे इस मंथ में। आइए जान लेते हैं किस तरह के एक्शंस रहने वाले हैं इस मंथ में, देख लेते हैं। Let's see, वो डिटेल में अभी आपको यहाँ पर मैं बताऊंगी। देखिए, इस मंथ में आपके इस रिलेशनशिप का टाइम चेंज हो रहा है, वक्त बदल रहा है इस रिलेशनशिप का। स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस्ड एनर्जीज रहेंगी, समझ नहीं आएगा कि ये रिलेशनशिप सच में आपके लिए है भी कि नहीं। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो इस रिलेशनशिप के ऊपर गिव अप करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कंफ्यूजन होगी। आपको आपके पार्टनर के साथ आगे बढ़ना चाहिए कि आपको अलग अपने आप को दूसरी डायरेक्शन में चैनलाइज करना चाहिए। अब यहाँ पर एक चीज़ और देखिए, सेम एनर्जीज में आपके पार्टनर रहने वाले हैं, वो फिकल माइंडेड रहेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग ऑफ the month में ये थर्ड पार्टी एनर्जी का जो इन्फ्लुएंस है आपके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा रहने वाला है। आपके पार्टनर आपके बीच में और इस थर्ड पार्टी के बीच में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे। उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उन्हें किसी भी चीज़ को लेकर क्लैरिटी नहीं होगी। वो एक तरफ आपकी तरफ को बढ़ना चाहेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ना आपको एक ऑप्शन की तरह ट्रीट कर रहे हैं। कभी इन होते हैं, कभी आउट होते हैं, कभी बात करने की कोशिश करते हैं, कभी एकदम ही गिव अप कर देते हैं। तो इस तरह के भाव आपको स्टार्टिंग में आएंगे और आपके पार्टनर की एनर्जीज को आप इस तरह से समझ पाएंगे। थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा बड़े पैमाने पर आपको विटनेस करने के लिए मिलेगा। स्टार्टिंग में आपकी और आपके पार्टनर की जो एनर्जीज है वो एक दूसरे के साथ मैच नहीं होंगी। आपको सामने ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर आपको लेकर ज़्यादा डिफेंसिव हो गए हैं, वो आपकी सिचुएशन को समझने की कोशिश नहीं करते हैं, वो अपने हालातों को अपनी मजबूरी बता रहे हैं, वो आपके प्यार को बिल्कुल भी अपने लेवल पर समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। उन्होंने आपके प्यार को एक मजाक समझ कर रखा हुआ है, वो आपके प्यार को उस तरह से नहीं ले रहे हैं जिस तरह से वो पहले लिया करते थे। तो इस तरह की कुछ एनर्जीज हैं जो आप विटनेस करने वाले हैं और आपका और आपके पार्टनर का जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, वो एक दूसरे के साथ इस मंथ में मैच नहीं होगा स्टार्टिंग ऑफ the month.
आप अपने आप को इमोशनली बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा जो आपके पार्टनर है ना, वो अपने आप को इमोशनली इस रिलेशनशिप से डिटैच कर रहे हैं। आपकी ये फीलिंग बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि आपके पार्टनर स्टार्टिंग में ये चीज़ करने भी वाले हैं। आपके पार्टनर आपसे अपने आप को इमोशनली डिटैच करेंगे। उन्हें ऐसा लगेगा कि ये जो थर्ड पार्टी है ना, इसके साथ ही उन्हें अपना जीवन बिताना चाहिए, because इस थर्ड पार्टी के साथ ही वो अपने जीवन में वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो वो करना चाहते हैं। और ये एनर्जी उनकी नहीं होगी, ये एनर्जी इस थर्ड पार्टी की तरफ से आपके पार्टनर के अंदर इम्बाइब की हुई एनर्जी होगी। अब आप ये कहेंगे कि मैम इतनी सारी तो नेगेटिव एनर्जीज यहाँ पर नजर आ रही हैं, आप कह रही हैं reunion होगा। बिल्कुल होगा, ठीक है। आपको दस दिन का इंतज़ार करना होगा, उसके बाद आप खुद ही एक ऐसे रास्ते पर चलना शुरू कर देंगे जहां पर आपको इस रिश्ते के प्रति एक नई अपॉर्चुनिटी सामने से नजर आएगी। आपको ये चीज़ फील होगी कि आप इस तरह से अपने इस रिश्ते को ठीक कर सकते हैं, आप इस तरह से अपने इस रिलेशनशिप को चैनलाइज कर सकते हैं। एक बहुत बड़ी चीज़ आपको सामने से अपने लिए नज़र आएगी, इस रिश्ते के लिए नज़र आएगी। शायद आप कुछ ऐसा स्टेप ले लेंगे जिसकी वजह से आपके पार्टनर की एनर्जीज बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आपके पार्टनर आपके सामने अचानक से सरेंडर कर देंगे। तभी मैंने कहा है जो भी आपको गाइडेंस मिलेगी ना इस महीने में अपने पार्टनर के लिए, या आप किसी भी गाइडेंस तक पहुंचते हैं, आपको ये कहा जा रहा है कि आप ऐसा कीजिए, आपको ये कर लेना चाहिए, बिल्कुल फॉलो कीजिएगा, because तभी आपके पार्टनर आपके सामने अपने आप को सरेंडर कर पाएंगे। अदरवाइज वो आपके सामने ऑफेंसिव मोड पर रहेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि ये तो वो पर्सन है ही नहीं जिनसे आपने प्यार किया था। आपको ऐसा लगेगा कि आपके पर्सन ने आपको हमेशा यूज़ ही किया है। अपने आप को उन लो एनर्जीज की तरफ को चैनलाइज मत होने दीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस महीने में जब आपके पार्टनर के लिए आप कुछ इफेक्टिव स्टेप्स ले लेंगे तो आपके पार्टनर का एक थॉट प्रोसेस चेंज होगा। वो चेंज किस तरह का आने वाला है, ये दस दिन के अंदर, दस बारह दिन के अंदर अंदर ही आपको ये अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी और इस गाइडेंस को भी आपको फॉलो करना होगा, तभी ये चेंज आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे, ठीक है। फुल मून के आसपास तक आपको ये चीज़ फॉलो करनी है, तब आपके पार्टनर आपको जस्टिस देने के बारे में सोचेंगे। वो ये सोचेंगे कि उन्होंने आपके साथ बहुत ज़्यादा अन्याय किया है, वो आपके साथ न्याय कभी कर ही नहीं पाए। जिस तरह से आप सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर को आपके बारे में सोचना चाहिए, इस मोमेंट पर आपके पार्टनर आपके बारे में उस तरीके से सोचना शुरू कर देंगे। और आप जिस तरह से अपने इस रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे थे कि ऐसा होना चाहिए, आपके पार्टनर को आपको कमिटमेंट देनी चाहिए, सबके सामने आपको अपनाना चाहिए, सबके सामने अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहिए, आपके पार्टनर वो मौका आपको इसी मंथ में देंगे। सिर्फ एक ही इफ है इसमें, गाइडेंस मिलेगी, गाइडेंस को फॉलो कीजिएगा। किसी भी हालात में आपको उस गाइडेंस को इग्नोर नहीं करना है, चाहे वो आपके रिलेशनशिप के ब्लॉकेजेस के ऊपर हो, चाहे आपके पार्टनर के हालातों के ऊपर हो। अगर आपने उस गाइडेंस को इग्नोर किया, जो भी आपको मिले इस रीडिंग के बाद, जो भी आपको गाइडेंस आपके रिलेशनशिप के रिगार्ड में मिल रही है कि ये ब्लॉकेजेस है, आपके पार्टनर इन हालातों में है, उसे डेफिनेटली फॉलो कीजिएगा और आपको क्या करने की ज़रूरत है उसे अच्छे से समझ लीजिएगा। उसके बाद आप अपनी लाइफ के अंदर एक अद्भुत सा चेंज विटनेस करेंगे, एक मिरेकल होने जा रहा है आपकी लाइफ में और आपके पार्टनर आपके साथ अपने रिश्ते की एक बहुत गहरी नींव रखने वाले हैं। अभी तक शायद आपको यही उम्मीद होगी कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी से छोड़कर आपको कुछ ऐसी बातें कह दे, अपने जज्बात कह दे, अपने हालातों के बारे में बता दें, बट आपके पार्टनर जब आपके पास इस मंथ में आएंगे तो वो आपको एक इमोशनल कमिटमेंट देंगे, जहां पर वो आपको सबके सामने अपनाने के लिए तैयार हो जाएंगे, जहां पर वो अपनी फैमिली आपके साथ स्टार्ट करने की बातें करने वाले हैं। ठीक है, और ये सिर्फ बातें नहीं होंगी, आपके लीडरशिप रोल में आने के बाद ये सिर्फ बातें नहीं होने वाली हैं, बल्कि आपके पार्टनर की तरफ से इफेक्टिव स्टेप्स होंगे इस रिलेशनशिप को लेकर। आप हमेशा यही सवाल मुझसे करते आए हैं कि मैम हमेशा स्टेप हम ही लें, हमारे पार्टनर तो नहीं लेंगे। ये वो वक्त आ गया है, आपके एक स्टेप के बाद सारे स्टेप्स आपके पार्टनर ही लेने वाले हैं और आपके इस रिश्ते को एक नई डेस्टिनेशन तक वो लेकर जाएंगे। वो वो डेस्टिनेशन होगी जिसके ख्वाब आप देखते हैं, जिसके ख्वाब आप सजाते हैं। ठीक है, यहाँ पर एस ऑफ कप्स का कार्ड है। स्टार्टिंग में इमोशनली आप ड्रेन होने वाले हैं, लेकिन महीने के लास्ट तक पहुँचते पहुँचते आप इमोशनली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। आपको वो सारे इमोशंस जीने का मौका आपके पार्टनर देने वाले हैं जिन इमोशंस को जीना आप डिज़र्व करते हैं। जिस तरह का रिलेशनशिप आप डिज़र्व करते हैं उस तरीके का रिलेशनशिप इस महीने के एंड तक आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। बताइए, इतनी अच्छी तो एनर्जीज हैं, सिर्फ एक गाइडेंस को फॉलो करने की बात है, आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। सो आइए अब हम इस डेक से जानते हैं क्या इस महीने में आपका reunion होगा। आइए जानते हैं इस डेक से क्या इस महीने में आपका reunion होगा आपके पार्टनर के साथ। आइए देखते हैं। पहला कार्ड वेडिंग का कार्ड है, wow. The next card is chemistry का कार्ड है। The next card over here is very soon का कार्ड है।
The next card over here is soulmate का कार्ड है। The next card over here is forgiving and learning का कार्ड है। Let your friends help you का कार्ड है and bottom of the deck पर एक्सप्रेस your love का कार्ड है। एक भी कार्ड नेगेटिव नहीं निकल कर आया है। जो मैं इमोशनल कमिटमेंट की बात कर रही थी, आपके पार्टनर इस महीने में आपको शादी के लिए प्रपोज करने वाले हैं। उनकी शादी के रिलेटेड एनर्जीज आपके साथ चैनलाइज हो सकती हैं, लेकिन उसके लिए आपको हेल्प की ज़रूरत है। चाहे वो हेल्प आप अपने फ्रेंड से लें, चाहे किसी गाइड से लें, सपोर्ट चाहिए आपको किसी और की। थोड़ी सी गाइडेंस के साथ आपका ये रिलेशनशिप इस डेस्टिनेशन तक पहुंचेगा। इस मंथ में आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन हो जाएगी कि आपके पार्टनर आपके ट्रू सोलमेट हैं, आप उनके ट्रू सोलमेट हैं, आप दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं। आपका ये रिश्ता बिल्कुल प्योर एंड पायस रिलेशनशिप है। आपके पार्टनर को इस मंथ में एहसास होगा कि आपकी तरफ वो खिंचे चले आते हैं। इस तरह की केमिस्ट्री वो किसी के साथ भी अपनी लाइफ में एंजॉय नहीं कर सकते हैं। इस केमिस्ट्री के बिना किसी रिलेशनशिप को जीना नीरस होगा। तो इस वजह से आपके पार्टनर आपकी तरफ को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड महसूस करेंगे। अब आपके सामने ये सवाल होगा कि मैम ये सब कुछ होगा कब? जैसे ही आप एक्शन लेंगे उसके तुरंत बाद ये चीज़ होगी। तो ये आपको डिसाइड करना है कि अभी भी सिर्फ एक्सपेक्टेशन रखनी है कि अपने इस रिलेशनशिप में एक लीडरशिप का रोल अदा करना है। चॉइस आपकी है। बहुत क्लोज यूनिवर्सल एनर्जीज आपकी डेस्टिनेशन के अराउंड आपको लेकर जा रही हैं। आप वहां तक पहुंचते हैं कि नहीं, ये आपके कर्म डिसाइड करेंगे। ठीक है, आपके पार्टनर इस महीने में आपसे माफ़ी मांगेंगे, वो आपसे सॉरी कहेंगे हर उस चीज़ के लिए जहां पर वो आपके साथ गलत कर गए हैं, आपको उन्होंने हर्ट किया, आपका दिल दुखाया, उन सभी चीज़ों के लिए आपके पार्टनर आपसे माफ़ी मांगने वाले हैं। और इस महीने में आपके पार्टनर आपके प्रति अपना प्यार बहुत अच्छे शब्दों में बयां कर सकते हैं। उसके लिए उनकी एनर्जीज़ को थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है और आपको आपकी डिज़ायर्ड लाइफ मिल जाएगी। और बताइए आपको अपनी लाइफ के अंदर क्या चाहिए। इतनी सारे जो पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं, इसके बाद तो मुझे ऐसा लगता है कि लाइफ को लेकर आपको सॉर्टेड होना बहुत ज़रूरी है। अपनी लाइफ को आप किस डायरेक्शन में लेकर जाना चाहते हैं ये बिल्कुल आपके हाथ में है। सो, आइए जानते हैं for pile number two people कि आपके पार्टनर की सोल से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए? आपके पार्टनर की सोल आपसे क्या कहना चाहती है? वो किन हालातों में हैं, क्या कहना चाहते हैं आपसे? मैं आज समझ पा रहा हूँ कि प्यार करना आसान है पर निभाना बहुत मुश्किल। आपके पार्टनर को आज इस बात की रियलाइजेशन हो रही है कि उन्होंने आपसे प्यार तो बहुत आसानी से कर लिया, बट निभाना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा है। सिर्फ एक मौका मुझे दे दो, मैं प्रॉमिस करता हूँ तुम्हें हर्ट नहीं करूँगा। एक बार सिर्फ आप अपने लाइफ की डायरेक्शन, अपने पार्टनर की डायरेक्शन अपनी तरफ को चैनलाइज कर लें, वो आपको दोबारा कभी हर्ट नहीं करेंगे। सोचा नहीं था कि कभी ये दिन भी आएगा जब हम दोनों एक दूसरे के लिए तरसेंगे। आप ये मत सोचिए कि आपके पार्टनर आपके बिना बहुत खुश हैं। उनकी सोल से ये मैसेज निकल कर आ रहा है कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ये दिन भी आएगा जब आप दोनों एक दूसरे के लिए तरसेंगे। ओके, तुम ही मेरा सच्चा प्यार हो, I love you. अगर अभी तक आपको कुछ ऐसी कंफ्यूजन है कि आपके पार्टनर आपसे प्यार नहीं करते हैं, तो ये कंफ्यूजन से बाहर निकल जाइए। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप ही उनका सच्चा प्यार हैं, वो आपसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। मेरा और तुम्हारा साथ भगवान ने लिखा है, हमें कोई अलग नहीं कर सकता। आपके पार्टनर इस चीज़ को फॉर ग्रांटेड लेकर भी कहीं ना कहीं चल रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये जो साथ है ना आपका और उनका, वो भगवान ने लिखा है, चाहे वो गलत कर लें चाहे आप गलत कर लें, आप दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता। तो इसलिए आपके पार्टनर आपकी एक्सपेक्टेशंस पर खरे नहीं उतर पा रहे हैं। जैसा आप चाहते हैं ना कि वो आपके प्रति रिएक्ट करें, वो अभी उस तरह से रिएक्ट नहीं कर पा रहे हैं। ये एनर्जी शिफ्ट आपके पार्टनर के अंदर लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, गलत इंसान नहीं होता, हालात गलत होते हैं जिन्होंने मुझे गलत साबित कर दिया। यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना, वो अपनी क्लैरिफिकेशन आपको देना चाहते हैं कि वो गलत नहीं थे, हालात गलत थे और उन गलत हालातों ने उन्हें गलत साबित कर दिया। ठीक है, तो जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि ये जो मंथ है ये एक बहुत ही मैजिकल मंथ है। आपके एक स्टेप से आपके पार्टनर और आपका रीयूनियन हो सकता है। तो अपने इस रिलेशनशिप के लिए आपको क्या स्टेप लेना चाहिए, क्या ब्लॉकेजेस हैं इस रिलेशनशिप की, उसे जानने की कोशिश कीजिए एंड उसके ऊपर एक्शन लीजिए। ठीक है, तो अगर आप ये ब्लॉकेजेस के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको अपनी एक रीडिंग लेनी चाहिए, पर्सनलाइज रीडिंग लीजिए अपनी अपने पार्टनर की इस रिलेशनशिप की, और ब्लॉकेजेस को जानकर आप कुछ रेमेडीज गो थ्रू कर सकते हैं, कुछ हीलिंग का प्रोसेस गो थ्रू कर सकते हैं। ये ब्लॉकेजेस हट जाएंगी, मैजिकल टाइम आपको सपोर्ट करेगा और आपके पार्टनर के साथ आपका reunion हो जाएगा। अब सवाल आता है कि मैम हीलिंग के प्रोसेस पर हमें किस तरह से फेथ हो, क्या सच में रिजल्ट आएगा, नहीं आएगा। आप मेरे कम्युनिटी टैब विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको बहुत सारे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। आजकल मैं डेली पोस्ट कर रही हूँ, जो जो रिव्यू मेरे पास आता है, सो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप मेरे साथ अपनी रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। सो I hope जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। तो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो। उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.